हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल लॉजिक पाठशाला में। सो आज की इस वीडियो में हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेके आए हैं जिसमें हम कवर करेंगे ऑल इम्पॉर्टेंट अवार्ड्स 2023। तो देखिए, अभी 2023 में जो इम्पोर्टेंट अवार्ड्स हुए हैं, चाहे वो FILMFARE हुई हों, ऑस्कर्स हुई हों, आपके जो है PADMA AWARDS हो गए या दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स हो गए या आपके IIFA awards हो गए, तो इन सभी को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, क्योंकि डेफिनेटली देखिए यहाँ से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, कोई ना कोई अवार्ड से आपको क्वेश्चन बन जाएगा। तो सभी अवार्ड्स के विनर लिस्ट यहाँ पे हम देखने वाले हैं और लास्ट में कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे कि कैसे हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। कंप्लीट वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पर लॉजिक पाठशाला 16। ग्रुप पे आपको कई सारी इन्फॉर्मेशन भी शेयर की जाती है, आपके साथ में क्विज़ भी दिया जाता है आपको, ताकि आप वहाँ पे अपने जीके के क्वेश्चंस को और भी अच्छे से रिवाइज़ कर सकें। तो चलिए फिर बिना देरी से आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स IIFA awards के बारे में। अभी बिल्कुल रिसेंट देखिए IIFA awards की अनाउंसमेंट हुई है, दिए गए हैं, तो इनके बारे में हम बात करेंगे किस किस को अवार्ड्स दिए गए हैं। तो क्वेश्चन आपसे ज़्यादा घुमा फिरा के एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। IIFA awards के बारे में डायरेक्टली पूछ लेंगे, जैसे बेस्ट फिल्म की बताइए कि बेस्ट फिल्म IIFA awards में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को दिया गया। तो ऑप्शन होंगे आपके पास चार, आपको अपना सही आंसर चुनना है, बस इतना इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा। तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? दृश्यम 2 को। इसके बाद अगर हम बात करें कि बेस्ट एक्टर का award in a leading role, अगर फीमेल में बात करती हैं तो मिला है आलिया भट्ट को। किस फिल्म के लिए? फिल्म का नाम भी ध्यान रखेंगे, गंगूबाई काठियावाड़ी फिल्म के लिए। और अगर इसी में हम बात करें लीडिंग रोल में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मेल में किसे मिला है? ऋतिक रोशन को, उनकी फिल्म विक्रम वेधा के लिए। अब आता है सपोर्टिंग रोल। लीडिंग रोल की बात हो गई, किसे मिला है? आलिया भट्ट और ऋतिक रोशन। सपोर्टिंग रोल में अगर फीमेल्स की बात करते हैं तो बेस्ट फीमेल बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड है मौनी रॉय को फिल्म ब्रह्मास्त्र। तो ब्रह्मास्त्र में इन्होंने सपोर्टिंग रोल किया था, देखिए, क्योंकि मेन लीड किया था आलिया भट्ट ने, तो सपोर्टिंग रोल में इनको मिला है IIFA अवार्ड। इसी तरीके से सपोर्टिंग रोल में best actor in a male में किसे मिला है? अनिल कपूर को फिल्म जुग जुग जियो के लिए। इसके बाद देखिए नेक्स्ट बात करें तो बेस्ट डायरेक्टर, तो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है आर माधवन को, और कौन सी फिल्म को डायरेक्ट करने के लिए? रॉक ट्री के लिए। नेक्स्ट आता है outstanding achievement in for fashion in cinema. Cinema में फैशन के लिए आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट में IIFA अवार्ड किसे मिला है? मनीष मल्होत्रा को। तो क्वेश्चन बन जाएगा ना कि भाई बताइए outstanding achievement for fashion in cinema में IIFA अवार्ड किसे मिला। तो ऑप्शन आपके सामने होंगे, आपको अपना आंसर चुनना है, किसे मिला? मनीष मल्होत्रा को।
Outstanding achievement in Indian cinema किसे मिला है? कमल हसन को। नेक्स्ट देखिए, बेस्ट ओरिजिनल स्टोरी का अवार्ड मिला है किसे? परवेज़ शेख एंड जैस्मीत रीन को डार्लिंग के लिए। बेस्ट सिनेमेटोग्राफी के लिए अवार्ड मिला है गंगूबाई काठियावाड़ी फ़िल्म को और बेस्ट स्क्रीन प्ले का अवार्ड भी इसे ही मिला। इसके बाद देखिए अब सिंगर की बात आती है तो बेस्ट प्लेबैक सिंगर अगर फीमेल में बात करें तो फीमेल में मिला है श्रेया घोषाल को उनके गाने रसिया के लिए, जो किस फिल्म का है? ब्रह्मास्त्र फिल्म का। और अगर मेल में बात करें कि बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे मिला? अरिजीत सिंह को उनके गाने केसरिया के लिए, जो कि ब्रह्मास्त्र में गाना है। दोनों याद हो गए, फीमेल में श्रेया घोषाल को मिला है और मेल में मिला है अरिजीत सिंह को। बेस्ट लिरिक्स का अवार्ड मिला है अमिताभ भट्टाचार्य को। बेस्ट साउंड डिज़ाइन में अवार्ड मिला है भूल भुलैया टू को और बेस्ट एडिटिंग में अवार्ड किसे मिला है? दृश्यम टू को। तो ये हमारे हो गए कंप्लीट IIFA अवार्ड के विनर्स। यहाँ से कुछ भी पूछ सकते हैं, आप लिस्ट वाइज इन्हें अच्छे से ध्यान रखें। उसके बाद बात करें FILMFARE अवार्ड्स की, तो FILMFARE अवार्ड्स जो है वो अब इसकी विनर लिस्ट देख लेते हैं। सब देखिए जो है आपके इंडियन सिनेमा में अवार्ड्स दिए जाते हैं। तो FILMFARE अवार्ड्स में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है किस फिल्म को? गंगूबाई काठियावाड़ी फिल्म को। बेस्ट फिल्म अगर क्रिटिक्स की बात करें तो कौन सी फिल्म है? बधाई दो। अब आते हैं बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस की। तो बेस्ट एक्टर ये मेल कैटेगरी आपके लिए लीडिंग रोल में ही है, तो मेल में है राजकुमार राव को मिला है फिल्म बधाई दो के लिए और फीमेल में मिला है आलिया भट्ट को फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए। अब क्रिटिक्स में बात करें तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है संजय मिश्रा को फिल्म बद के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है भूमि पेडनेकर को फिल्म बधाई दो और तब्बू को भी मिला है फिल्म भूल भुलैया टू के लिए। इसके बाद देखिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है संजय लीला भंसाली को फिल्म गंगूबाई के लिए। सपोर्टिंग रोल में बात करेंगे तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है अनिल कपूर को और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला अवार्ड मिला है शीबा चड्डा को। तो ये सपोर्टिंग रोल में है। इसके बाद देखिए बेस्ट म्यूज़िक एल्बम, तो प्रीतम को मिला है बेस्ट म्यूज़िक एल्बम में FILMFARE अवार्ड कौन सी फिल्म के लिए? ब्रह्मास्त्र फिल्म के लिए। बेस्ट लिरिक्स का अवार्ड मिला है अमिताभ भट्टाचार्य को, गाना कौन सा है? केसरिया गाने के लिए। इसके बाद देखिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड ये मिला है प्रेम चोपड़ा को। अब सिंगर में बात करें तो बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल में किसे मिला? अरिजीत सिंह को केसरिया गाने के लिए, जो कि ब्रह्मास्त्र का है। और फीमेल में मिला है कविता सेठ को किस गाने के लिए? रंगी सारी गाने के लिए, जो कि जुग जुग जियो फिल्म में है। बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड मिला है सुदीप चटर्जी को फिल्म कौन सी फिल्म के लिए? गंगूबाई के लिए। तो ये हमारी पूरी कंप्लीट लिस्ट हो गई FILMFARE अवार्ड्स की।
इसके बाद आते हैं अकेडमी अवार्ड्स, जिन्हें हम OSCAR अवार्ड्स भी कहते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होएगा, कई बार ऐसा होता है कि हम सोचते हैं कि अरे कोई और अवार्ड्स हैं। OSCAR को ही अकेडमी अवार्ड्स के नाम से जाना जाता है। तो कई बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड्स भी हैं। देखिए तो OSCAR अवार्ड्स में बात करते हैं सबसे पहले बेस्ट पिक्चर। बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला है everything everywhere all at once film को। इसके बाद बात करेंगे actor in a leading role. तो लीडिंग रोल में एक्टर का अवार्ड मिला है ब्रेंडन फ्रेजर को फिल्म the well के लिए। और actress in a leading role किसे मिला है? मिशेल you को film everything everywhere all at once के लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है, अच्छे से इनको कवर करिएगा। अब बात करें actor in a supporting role, किसे मिला है OSCAR इसके लिए? के हुए क्वान को। नेक्स्ट आता है एनिमेटेड फीचर फिल्म। तो पिनोकियो फिल्म है देखिए, जो कि एक एनिमेटेड फिल्म है और इसे ही मिला है एनिमेटेड फीचर फिल्म में Oscar award. Costume design category में मिला है award Black Panther Wakanda Forever को। इसके बाद देखिए सपोर्टिंग रोल में एक्टर की तो बात हो गई थी, लेकिन सपोर्टिंग रोल में अगर एक्ट्रेस की बात करते हैं तो सेम फिल्म है देखिए और उसी की एक्ट्रेस हैं जेमी ली कर्टिस। इन्हें सपोर्टिंग रोल में सपोर्टिंग रोल कैटेगरी में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट में अगर डॉक्यूमेंट्री की बात करें, दी एलिफेंट विस्पर्ड, भाई देखिए इंडियन है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये अवार्ड एग्ज़ाम के लिए। और एक ये अवार्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि ओरिजिनल सॉन्ग जो कैटेगरी है उसमें किस गाने को अवार्ड मिला है OSCAR, नाटू नाटू सॉन्ग को, जो कि ट्रिपल आर फिल्म का गाना है। ये बहुत दो अचीवमेंट, बहुत बड़ी अचीवमेंट है इंडियन इंडियन सिनेमा के लिए, तो इसलिए इन दोनों को तो अच्छे से ध्यान रखें। डायरेक्टर में बात करें तो everything everywhere all at once के डायरेक्टर को अवार्ड मिला है। तो ये हमारे हो गए OSCAR अवार्ड्स। अब इसके बाद बात करते हैं दादा साहेब फाल्के अवार्ड की। दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है रणबीर कपूर को और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है आलिया भट्ट को। क्रिटिक्स में बेस्ट एक्टर अवार्ड मिला है वरुण धवन को फिल्म भेड़िया के लिए और क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है विद्या बालन को फिल्म जलसा के लिए। बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला कश्मीर फाइल्स को। फिल्म ऑफ the year का अवार्ड मिला है ट्रिपल आर को। तो कंफ्यूज नहीं होना, बेस्ट फिल्म में आएगा Kashmir Files, film of the year में आएगा ट्रिपल आर। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है आर बल्कि जी को फिल्म चुप के लिए। मोस्ट वर्सेटाइल एक्टर का अवार्ड किसे मिला? अनुपम खेर को। इसके बाद देखिए सपोर्टिंग रोल में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है मनीष पॉल को फिल्म जुग जुग जियो के लिए। सिंगर की बात करें तो बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल में बात करेंगे तो ये मिला है साचेत टंडन को, मैया मेनू गाना है जर्सी फिल्म का उसके लिए। और फीमेल में मिला है नीति मोहन को मेरी जान गाने के लिए जो कि गंगूबाई में है।
Best actor in a television series, अगर टेलीविज़न सीरीज़ की बात करें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला ज़ैन इमाम को। और best actress in a television series में अवार्ड मिला है तेजस्वी प्रकाश को। नागिन जो सीरी, सीरियल है उसमें उन्होंने जो किरदार निभाया है उसके लिए उनको ये अवार्ड मिला है। इसके बाद ये दोनों इंपॉर्टेंट अवार्ड हैं। देखिए Dada Saheb Phalke international film festival award for outstanding contribution in the film industry. तो फिल्म इंडस्ट्री में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए जो अवार्ड मिला है वो किसने मिला है? रेखा जी को। और म्यूज़िक इंडस्ट्री में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए Dada Saheb Phalke international film festival award किसने मिला? हरिहरन जी को। ये दोनों ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद बात करते हैं GRAMMY अवार्ड्स। तो सिक्सटी फिफ्थ जो GRAMMY अवार्ड्स की बात करें, म्यूज़िक कैटेगरीज में देखिए GRAMMY अवार्ड दिए जाते हैं। So song of the year का अवार्ड किसे मिला है? लिजो को। किस सॉन्ग के लिए? अबाउट डैम टाइम। ये सॉ-, ये जितने भी अवार्ड्स होंगे ना देखिए इसमें सब गाने से रिलेटेड होंगे, यानी म्यूज़िक से रिलेटेड होंगे। बेस्ट न्यू आर्टिस्ट का अवार्ड मिला है समारा जॉय को। उसके बाद देखिए रिकॉर्ड ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे मिला है? लिजो को। बेस्ट डांस या फिर इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्डिंग में अवार्ड किसे मिला है? GRAMMY बियॉन्से को। एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है हैरी स्टाइल को उनकी एल्बम हैरीज हाउस के लिए। बेस्ट पॉप सोलो परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला है बोनी रेट को। और बेस्ट पॉप अगर ड्यू या ग्रुप परफॉर्मेंस की बात करें तो ये मिला है सैम स्मिथ और किम पेट्रेस को। इसके बाद देखिए बेस्ट रैप सॉन्ग ये के लिए GRAMMY अवार्ड मिला है केंड्रिक लेमर को। बेस्ट are and B album का अवार्ड मिला है रॉबर्ट ग्लेस्पर को। बेस्ट रॉक सॉन्ग के लिए GRAMMY अवार्ड मिला है ब्रेंडी कार्लिली को। और बेस्ट कंट्री सॉन्ग कैटेगरी में GRAMMY अवार्ड मिला है कोडी जॉनसन को। सो ये है हमारे कंप्लीट GRAMMY अवार्ड्स। नेक्स्ट आते हैं friends eighteenth golden globe award 2023। बहुत, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स की बात करेंगे तो चलिए इनकी हम लोग लिस्ट देख लेते हैं, विनर लिस्ट। तो देखिए सबसे पहले कौन सा है? बेस्ट मोशन पिक्चर। अगर ड्रामा की बात करते हैं तो ड्रामा में बेस्ट मोशन पिक्चर का अवार्ड मिला कौन सी मूवी को? दी फैबलमैन्स को। बेस्ट मोशन पिक्चर म्यूजिकल और कॉमेडी कैटेगरी में अवार्ड किससे मिला? दी बैनिशेस ऑफ इनिश्रिन। इसके बाद देखिए best actress in a motion picture drama award मिला है केट ब्लैंचेट को फिल्म टार के लिए बेस्ट एक्ट्रेस में। और बेस्ट एक्टर में किसे मिला है? ऑस्टिन बटलर को फिल्म एल्विस के लिए। Best director motion picture category में अवार्ड मिला है किसे? स्टीवन स्पिलबर्ग को, कौन सी फिल्म के लिए? दी फेबलमैन्स के लिए।
नेक्स्ट है best actress in a motion picture musical और कॉमेडी कैटेगरी के लिए अवार्ड मिला है मिशेल you को, कौन से फ़िल्म के लिए? Everything everywhere all at once. और इसी कैटेगरी में अगर बेस्ट एक्टर की बात करें, ये अवार्ड मिला है कोलिन फेरल को। बेस्ट पिक्चर एनिमेटेड में मिला है कौन सी फ़िल्म को? पिनोकियो को। बेस्ट सॉन्ग मोशन पिक्चर का अवार्ड मिला है नाटू नाटू गाने को, जो कि है ट्रिपल आर फ़िल्म का। तो ये होगा आपके लिए मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब बात करते हैं फ्रेंड्स PADMA AWARDS की। तो PADMA AWARDS इस बार की बात करेंगे हम, तो PADMA AWARDS सबसे पहले ध्यान रखेंगे तीन कैटेगरी में PADMA AWARDS जो हैं वो दिए जाते हैं। नंबर वन पद्म विभूषण, जो कि इस बार कितने लोगों को मिला है? छः लोगों को दिया है। उसके बाद सेकंड दूसरा अवार्ड जो आता है वो है फ्रेंड्स पद्म विभूषण, जो कि कितने को दिया गया है? नौ, नौ को दिया गया है पद्म पद्म भूषण। तीसरा आता है पद्मश्री, डिस्टिंग्विश सर्विस के लिए मिलता है और ये कितने को मिला है इस बार? 91। टोटल बात करेंगे तो 106 PADMA AWARDS दिए गए हैं और आपको अलग-अलग भी ध्यान रखनी है। 6 पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और 91 पद्मश्री। अब सबसे बात करते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट पद्म विभूषण की। ये एग्ज़ाम में डेफिनेटली पूछेंगे पूछेंगे। इनमें आपको देखिए कौन सी फील्ड में दिया गया, जिनको दिया गया वो कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, ये सब पूछेंगे। तो इसलिए हमने कंप्लीट यहाँ पे आपको लिस्ट दी है, इसमें आप अच्छे से देख सकते हैं। सबसे पहला नाम देखिए श्री बालकृष्ण दोषी, इन्हें पॉस्थ्यूमस लिया यानी मरणोपरांत मिला है आर्किटेक्चर की फील्ड में और इनकी स्टेट है गुजरात। श्री जाकिर हुसैन, इन्हें आर्ट की फील्ड में मिला है और इनकी स्टेट है महाराष्ट्र। एस एम कृष्णा, इन्हें पब्लिक अफेयर फील्ड में मिला है और इनकी इनका स्टेट है कर्नाटका। श्री दिलीप महालनाबिस, इन्हें भी पॉस्थ्यूमस मिला है मेडिसिन के क्षेत्र में और कौन से स्टेट से थे? वेस्ट बंगाल से। Srinivas Vardhan, science and engineering field और इनका कौन से स्टेट और कंट्री है? यूएसए से ये बिलोंग करते हैं। मुलायम सिंह यादव जी को भी पॉस्थ्यूमस मिला है पब्लिक अफेयर फील्ड में और ये बिलोंग करते थे उत्तर प्रदेश से। तो देखिए छः में से अगर हम बात करें तो तीन पर्सन्स को पॉस्थ्यूमस यानी मरणोपरांत मिला है। तो क्वेश्चन बन सकता है कितने लोगों को पॉस्थ्यूमस जो है पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, तो आपका आंसर होगा तीन। तो इसलिए अच्छे से इस लिस्ट को हमें याद रखना है। इसके बाद देखिए नौ को मिला था पद्म भूषण, इनके नाम भी ध्यान रख लीजिएगा क्योंकि नौ तो हम याद रख सकते हैं। देखिए जैसे श्री एल एस एल भरियप्पा, इन्हें लिटरेचर और एजुकेशन फील्ड में मिला और इनकी स्टेट है Karnataka. Kumar Mangalam Birla, trade and industry field, state कौन सी है? Maharashtra. Shri Deepak Dhar, science and engineering field, state है इनकी महाराष्ट्र।
इसके बाद है वानी जयराम, इन्हें आर्ट की फील्ड में मिला है और ये तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। स्वामी चिन्ना जेयर स्पिरिचुअलम कैटेगरी है जो कि अदर्स में आती है देखिए, और ये तेलंगाना से बिलोंग करती हैं। सुमन कल्याणपुर आर्ट की फील्ड में मिला है इन्हें और ये महाराष्ट्र से हैं। इसके बाद है Kapil Kapoor literature and education field, ये दिल्ली से हैं। सुधा मूर्ति सोशल वर्क और ये कर्नाटक स्टेट से हैं। कमलेश टी पटेल, इन्हें अदर्स कैटेगरी में स्पिरिचुअलिज्म में मिला है और इनकी स्टेट कौन सी है? तेलंगाना। तो नौ में नौ को कौन सा अवार्ड मिला है? पद्म भूषण। इसके बाद नाइन्टी वन थे जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे अवार्ड्स तो सभी कंप्लीट होते हैं। अब टाइम आता है कि किस तरीके से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बन सकते हैं और हम कैसे उन्हें अटेंड करेंगे। चलिए उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं इन क्वेश्चंस के माध्यम से। पहला क्वेश्चन है, who has been awarded the best actor critics at the sixty eight Hyundai Filmfare awards. तो FILMFARE अवार्ड्स की हमने बात करी थी, तो बेस्ट एक्टर अगर क्रिटिक्स की बात करेंगे, ये अवार्ड किसे दिया गया है? तो सही आंसर है संजय मिश्रा को ये अवार्ड मिला है। तो संजय मिश्रा जो है उनकी फिल्म थी वध, और फिल्म वध के लिए उन्हें क्रिटिक्स में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था। अगला question, who has won the best actress award at the sixty eight Hyundai Filmfare awards. तो अब FILMFARE अवार्ड्स की बात हो रही है कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? आलिया भट्ट को। तो आलिया भट्ट को उनकी फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी फिल्म के लिए उनको मिला बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड। नेक्स्ट है, who has won the best actor and actress award at the Dada Saheb Phalke international film festival 2023। अलग-अलग भी पूछ सकते हैं कि बेस्ट एक्टर का बताइए। अब यहाँ एक साथ पूछ लिया कि बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस में कैटेगरी में Dada Saheb Phalke international film festival award किसने जीता? ये अवार्ड जीता है रणबीर कपूर और आलिया भट्ट ने। तो रणबीर कपूर को उनकी फिल्म ब्रह्मास्त्र और आलिया भट्ट को उनकी फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which film has won the best film award at the Dada Saheb Phalke international film festival. तो किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता? तो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स कश्मीर फाइल्स को मिला बेस्ट फिल्म का अवार्ड। और इसमें हम कंफ्यूज हो सकते हैं कि आप कभी आप ट्रिपल आर फिल्म को लगा दें, लेकिन याद रखेंगे कि अगर फिल्म ऑफ the year पूछेंगे तो आपका आंसर होगा ट्रिपल आर, लेकिन बेस्ट फिल्म पूछेंगे तो आपका आंसर होगा कश्मीर फाइल्स। अगला क्वेश्चन है, the song Naatu Naatu won the Golden Globe award for best original song from which film. तो देखिए जो गाना है नाटू नाटू, इसने गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीता है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में, और ये गाना किस फिल्म का है? तो ये गाना है फिल्म ट्रिपल आर का, और इसने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग में OSCAR अवार्ड भी जीता, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा।
Next question, how many persons were awarded the Padma award in the year 2023? 2023 में टोटल 106 लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो याद रखेंगे सिक्स नाइन नाइन्टी वन, बस इस तरीके से याद रख लें अलग अलग कैटेगरी वाइज। और जो पद्म अवार्ड्स होते हैं ना, देखिए ये सेकंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है हमारी इंडिया का। अगर हम बात करें सबसे बड़ा हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कौन सा है इंडिया का? Bharat Ratna. Next question, Shri S M Krishna has been conferred with which of the following award in 2023? तो अगर बात करें कि एस एम कृष्णा को निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो इन्हें मिला है पद्म विभूषण अवार्ड। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और कौन से कौन से फील्ड में इन्हें ये अवार्ड मिला था ये भी याद रखेंगे। तो इनका जो फील्ड है कौन सा है? पब्लिक अफेयर्स। और कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं? तो ये कर्नाटका से बिलोंग करते हैं। तो ये बात हमें ध्यान रखनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे जो अवार्ड्स हैं वो कंप्लीट होते हैं। अब टेस्ट में क्वेश्चन है, आप सिंपल हमें इसका आंसर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि अगर बात करें पद्म अवार्ड 2022 की, लास्ट ईयर पद्म अवार्ड्स कितने लोगों को दिए गए थे? इस बार के तो हमने डिस्कस कर लिए, लेकिन आप बताएंगे लास्ट ईयर कितने लोगों को दिए गए थे टोटल, और उनको अलग-अलग भी बताइएगा, यानी पद्म विभूषण कितने को मिला, पद्म भूषण और पद्मश्री। ये आपके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है, इसको ज़रूर अटेंड करिएगा। और इसी के साथ फ्रेंड्स ये आज की हमारी वीडियो यहाँ पे कंप्लीट होती है। Thank you so much for watching this video.